नमस्कार दोस्तों, आप सभी का study for U P S C P C S channel में स्वागत है। आज का वीडियो जो है वो एक्चुअली में मैं तो बनाने वाला था वही न्यूज़पेपर अपना डिस्कशन पर, लेकिन कुछ ऐसा अपडेट आया जिसके कारण मुझे था कि बनाना चाहिए इस पर, क्योंकि बहुत सारे मैसेज वगैरह आ रहे हैं। आ, परसों कल ही ग्रुप में एक बच्चे ने डाला कि sixty nine B P S C जो होगा पीटी, उसमें चार ऑप्शन होंगे और वन बाई थ्री आपका negative मार्किंग होगा। तो इसी के रिगार्डिंग बहुत सारे मैसेज आ रहे थे, क्या करें क्या करें वगैरह, पैनिक हो जाते हैं स्टूडेंट्स, स्टूडेंट हैं तो इतना जायज़ होता है। उसी के रिगार्डिंग ये वीडियो है, ध्यानपूर्वक अंत तक देखिएगा। और अगला वीडियो जो होगा अपना वो न्यूज़ डिस्कशन पर होगा। नितांत ज़रूरी हो गया था इसीलिए बनाया है मैंने। क्या है कि मैं आपको दिखा देता हूँ, उसके बाद ही हम लोग डिटेल में बात करते हैं। जैसे sixty nine sixty eight B P S C के मेंस का जिन्होंने फॉर्म भरा है उनको ये ऑप्शन दिया गया था कि आप इनमें से सेलेक्ट कीजिए कि किस तरह का आगे का एग्जाम का पैटर्न होगा। इसमें तीन ऑप्शन दिए गए थे। एक था कि पांच ऑप्शन A B C D E और E option more than one या नन रहेगा, negative मार्किंग माइन एक बटा चार रहेगा। पांच option A B C D E जिसमें डी ऑप्शन रहेगा मोर देन वन जो इस बार अड़सठवीं में था, और ई ऑप्शन रहेगा आपका कि नन रहेगा और एक बटा चार निगेटिव। और तीसरा जो इन्होंने दिया था जिस पर सबसे अधिक पोल में दिया गया है, बच्चों ने इसको यस बोला है, वो है कि चार ऑप्शन रहेगा और एक बटा तीन वन थर्ड जो रहेगा वो आपका negative मार्किंग रहेगा। और इसमें सवाल किस तरह के होंगे, तो उन्होंने बोला हुआ है कि जिसमें डी ऑप्शन जो है, डी ऑप्शन सम आ, क्या है, मोर देन वन रहेगा and in some other none रहेगा। मतलब डी ऑप्शन जो रहेगा उसमें लिखा रहेगा एक से अधिक, या तो लिखा रहेगा इनमें से कोई नहीं, यही बोला है इन्होंने, है ना। इसी को लेकर आप लोग इतना ज़्यादा पैनिक हो रहे हैं कि वन बाई थर्ड होगा। और पोल का रिजल्ट क्या आया, तो आयोग ने जो पोल दिया उसमें पंद्रह सौ तिरासी लोगों ने लगभग में मेंस, बहुत सारे कम बच्चों ने इस बार फॉर्म भरा है मेंस का, क्योंकि कम ही को सेलेक्ट किया गया मेंस के लिए, तो उसमें से अधिकांश लोगों ने इसी ऑप्शन को सही माना है, तीसरे ऑप्शन को। आप देख सकते हैं वन बाई थर्ड। वैसे एक चीज़ मैं बताता हूँ आपको, जिससे क्वेश्चन भी मैं दिखाऊंगा आपको, क्वेश्चन किस तरह के पूछे जाएंगे जो आपको क्लियर कर देगा। मैं आपको बताता हूँ, आयोग को अगर करना होगा ना one by third one by third और चार ऑप्शन, तो आपसे बिना पूछे भी कर सकता था, है ना, बिना पूछे। वो थोड़ा सा लोकतांत्रिक दिखने का ढोंग हो रहा है, इसलिए आपसे पूछा गया है कि भाई बता दो, वरना उन्होंने जो शॉर्ट आंसर इंट्रोड्यूस किया उसके लिए तो आपसे नहीं पूछा, इंट्रोड्यूस कर दिया। तो इसी तरह से वो चार ऑप्शन कर सकते थे, उसके लिए तो आपसे नहीं पूछा, और पच्चीस सौ बच्चों से ही पूछा। मुख्य रूप से ये है जितने लोगों ने मेंस का फॉर्म भरा है उनसे। तो इसलिए इस चीज़ पर ज़्यादा ध्यान मत दीजिएगा। अब आते हैं कि इसमें सवाल किस तरह के पूछे जाएंगे। छोटा सा ही वीडियो होगा, ज़रूरी था इसलिए बनाया है मैंने, और अंत तक देखिएगा, अभी कुछ महत्वपूर्ण बातें मैं बताने वाला हूं आपको। सवाल किस तरह से पूछा जाएगा, तो आपने अगर यू पी एस सी का या यू पी पी सी एस का सवाल देखा होगा तो उसी पैटर्न पर सवाल पूछा जाए। जैसे देखिए यहाँ पर डी ऑप्शन में क्या लिखा हुआ है, सभी लिखा हुआ है। सभी लिख दे या एक दो तीन तीनों ऑप्शन लिख दे, बात तो बराबर ही है, है ना।
अगला मैं सवाल दिखाता हूँ। जैसे देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, एक दो तीन लिखा हुआ है, सभी लिखा हुआ है। यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ है, डी, ना तो एक ना तो दो, इसी को तो नन बोलते हैं ना, कि इनमें से कोई नहीं। इसी प्रकार के आपके सवाल आएंगे। स्टेटमेंट वाले भी आ सकते हैं और बिना स्टेटमेंट वाले भी आएंगे, वन लाइनर वाले सवाल भी आएंगे। तो उसमें भी डी ऑप्शन जो रहेगा उसमें रहेगा नन या तो एक से अधिक या सभी, यही रहेगा ऑप्शन में। ओके, अब आते हैं कि इस तरह के सवाल अगर पूछे जाते हैं तो वो आपके लिए अच्छा है या बुरा, इन चीज़ों पर बात कर लेते हैं थोड़ा सा, क्योंकि उसी चीज़ को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान हो गए हैं। एक अफवाह और चल रही है कि एग्ज़ाम का जो लेवल होगा, लेवल जो होगा वो अप करने की बात कर रहे हैं ये लोग, कि थोड़ा सा हाई हो जाएगा, क्वेश्चन कठिन पूछे जाएंगे। देखो ये सब चीज़ें एग्जामिनेशन के लिए नोटिफिकेशन अगर आता है उसमें अगर या उससे पहले अगर क्लियर करते हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस करके तो वो ज़्यादा सही रहेगा। एग्जामिनेशन का हम लेवल बदल रहे हैं या अलग तरीके से पूछेंगे। जब तक उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं किया है एग्जामिनेशन का लेवल मेरे हिसाब से वही रहना चाहिए। कुछ भी हो, लेवल अप हो या डाउन हो, एक चीज़ तो सेम ही रहेगा, वो है क्या? वो है सिलेबस। सिलेबस तो आपका वही रहेगा। इसमें आप one by third cut off हो, one by four cut off हो या negative मार्किंग समाप्त कर दें, वो रहेगा तो सिलेबस वही। और मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, यूपीपीएससी का एग्ज़ाम देखा है आपने? यूपीपीएससी का जो पैटर्न है ना, मेरे हिसाब से बीपीएससी का एग्ज़ाम जो है वो उसी पैटर्न पर धीरे धीरे जा रहा है। यूपीपीएससी के जो भी सवाल होते हैं और दो सौ नंबर का होता है इसमें एग्ज़ाम, और एक सौ पचास सवाल रहते हैं, और जनरल का कटअप भी उसमें बहुत ज़्यादा हाई जाता है, एक सौ बीस प्लस में जाता है, एक सौ पंद्रह तक जाता है, एक सौ दस प्लस में जाता है जनरल का cut off. One by third negative की मैं बात कर रहा हूँ इसके साथ, वो भी तब जब वहाँ पर दूसरा पेपर भी होता है। बिहार में तो दूसरा पेपर भी नहीं होता आपका, तो वहाँ पर इस हिसाब से ज़्यादा क्यों जाता है, क्योंकि मैं आपको कारण बताता हूँ। पांच ऑप्शन में से सेलेक्ट करने में और चार ऑप्शन में से सेलेक्ट करने में, चार ऑप्शन को लेकर सेलेक्ट करना आसान होता है। जिन लोगों ने अड़सठवीं बीपीएससी दिया है उनको पता होगा कि बहुत सारे ऐसे सवाल थे जो उनको आ रहे थे, उनको पता था इसका क्या होना चाहिए, लेकिन चूंकि डी और ई ऑप्शन था इसलिए वो गलत करके आ गए हैं। बहुत सारे लोग समझ रहे होंगे जो मैं कह रहा हूँ वो, ये सच है ना। तो यही चीज़ दिक्कत करता है, इसी कारण से इक्यानवे गया है कट ऑफ। अगर चार ऑप्शन वन बाई थर्ड रहता है और एग्जामिनेशन का लेवल जो अड़सठवीं में था वही रहेगा, तो यकीन मानिए इक्यानवे तो कट ऑफ नहीं ही जाएगा, पचानवे से ऊपर ही रहेगा कट ऑफ।
तो one by four one by third जो है ये negative मार्किंग, ये आपके लिए नुकसानदेह नहीं है, कहीं से भी नहीं है, कहीं से भी नुकसानदेह नहीं है। पैनिक मत होइए हर चीज़ को लेकर। मैं आपको अगर साइकिल पर बिठाकर घुमाऊं वो ज़्यादा सही होता है, या मैं आपको साइकिल चलाना सिखा दूं वो ज़्यादा सही होता है। तो वही चीज़ यहाँ पर भी है। One by third cut off आ जाए, one by fourth cut off आ जाए, अगर आपकी तैयारी अच्छी होगी तो आपको कभी दिक्कत नहीं आएगी। और अगर तैयारी अच्छी नहीं है तो one by four cut off में भी आप गलत करके आ जाते हैं। हाँ, परिवर्तन कहाँ पर होगा मैं वो बता रहा हूँ। जैसे one by four cut off था अड़सठवीं में, तो जो लोग भी स्टूडेंट एग्जाम देने गए थे, मैंने उनको आ, कितनों को तो पर्सनली भी मैसेज करके बोला था कि मिनिमम एक सौ तीस सवाल आप हल करके आइएगा। अगर आपको आ रहा हो, मान लीजिए आपको एक सौ तीस सवाल तक तो जाना ही जाना था one by four cut off में। और जिन लोगों ने भी वन एक सौ तीस सवाल तक करीब हल किया है उनके मार्क्स अच्छे हैं, क्योंकि one by four cut off था, बहुत ही वन बाई फोर था negative मार्किंग, बहुत ही लो negative मार्किंग था। ऐसे में जितने ज़्यादा आप सवाल करते हैं उतना ज़्यादा बेनिफिट मिलता है आपको। आपने सात सवाल किए, इसमें से मान लीजिए दो भी सही हो गया तो भी आपको अधिक नंबर मिलते हैं, तो भी आपका पॉजिटिव में रहता है, negative में नहीं जाता है, क्योंकि आठ सवाल गलत करने पर दो सवाल के नंबर कटते हैं। समझ में आ रही है चीज़ें? सात सवाल अगर आपने किया है उसमें से दो सवाल भी आपके सही हो रहे हैं, इतना तो रहता ही है स्ट्राइक रेट, तो भी आपका अच्छा हो जाता है। लेकिन one by third cut off में थोड़ा सा परिवर्तन हो जाएगा। कैंडिडेट के हिसाब से मैं बात कर रहा हूँ, general, O B C, S C, S T, उसमें भी महिला पुरुष आप कर सकते हैं। एस सी एस टी का चूँकि कट ऑफ कम जाता है, महिलाओं की अगर मैं बात करूँ तो उनकी बात मैं नहीं कर रहा हूँ। बाकी जनरल ओ बी सी जो हैं one by third cut off के साथ आप क्वेश्चंस अटैम्प्ट थोड़े से कम करेंगे। अगर आप एक सौ तीस करके आए हैं वन बाई फोर्थ में, तो इसमें एक सौ दस या सौ करीब में क्वेश्चन ही आपको अटैम्प्ट करना है, बस यहीं पर परिवर्तन होगा। बाकी पूरी तैयारी में कोई परिवर्तन नहीं करना है, जैसे पढ़ रहे हैं वैसे ही पढ़ते रहिए। समझ में आ रही है चीज़ें मैं जो आपको कह रहा हूँ? कुछ भी पैनिक नहीं करना है, जो आप कर रहे हैं वही करते रहिए। अगर एग्जामिनेशन का लेवल ऊपर जाएगा तो उसकी भी तैयारी हम लोग कर लेंगे। ये मास्टर उसमें भी कैपेबल है कि अगर एग्जामिनेशन का लेवल यू पी एस सी तक चला गया ना, यू पी एस सी के लेवल का, तो भी मैं आपको पढ़ा सकता हूँ, समझा सकता हूँ। समझ गए? अब मूल चीज़ अपने लिए क्या है? अपने लिए एक ही चीज़ है, तीस सितंबर एग्ज़ाम है, पीटी एग्ज़ाम आपका, तब तक आपका पूरा सिलेबस। और बार बार मैं जो एक चीज़ कह रहा हूँ उस चीज़ का ध्यान रखिएगा, यूपी का एग्ज़ाम दो हज़ार उन्नीस, इसके बाद का सवाल आप देख सकते हैं प्रैक्टिस के लिए, क्योंकि अच्छे हैं। दो हज़ार उन्नीस में यूपी का पैटर्न बदला है, दो हज़ार उन्नीस के बाद का यूपी का एग्ज़ाम आप देख सकते हैं। उसमें आ, सवालों की जो आ, पैटर्न है उसको मैं समझाने की भी कोशिश करूँगा जब एक बार नोटिफिकेशन आ जाए उसके बाद, तो मैं आपको ये बता दूंगा कि उसमें सवाल किस तरह के पूछे गए हैं। आप खुद से भी पी डी एफ डाउनलोड करके दो हज़ार उन्नीस के बाद का दो हज़ार अठारह से मत देखिएगा क्योंकि बिल्कुल अलग एग्जाम होते थे उस समय यूपी का। दो हज़ार उन्नीस के बाद बिल्कुल अलग हो गया है। उसके पैटर्न को देख सकते हैं आप, उसके पेपर को देख सकते हैं, जिससे आपको अंदाज़ा लगेगा कि हाँ किस तरह का सवाल पूछा जा सकता है। उसमें चार ही ऑप्शन है, एन सी ई आर टी आधारित सवाल पूछे गए हैं और मैक्सिमम पैटर्न उसी से मैच करेगा अपना बीपीएससी का, अगर वैसा होता है तो। बस वहाँ पर क्या है, दो सौ नंबर का एक पीटी होता है, अपने यहाँ एक सौ पचास नंबर का पीटी होता है। ओके, तो अभी से आपको एक ही चीज़ पर फोकस रखना है कि अपनी तैयारी को बेस्ट लेवल पर ले जाइए, जितना अच्छा आप कर सकते हैं। जैसे अभी अगर आप मेंस की तैयारी कर रहे हैं खूब अच्छे से, उसी का करते रहिए। अड़सठवीं का मेंस का पेपर होगा तो उससे और भी अंदाज़ा लग जाएगा। साथ में क्या करना है कि कोई भी पी वाई क्यू का क्वेश्चन बैंक ले लिया जिसमें पी सी एस और यू पी एस सी लेवल के सवाल हों, पी सी एस और यू पी एस सी लेवल के सवाल हों, और उसके एम सी क्यू को लगाने की कोशिश कीजिएगा खुद से, उसकी एक्सप्लेनेशन को पढ़ सकते हैं। इससे क्या होगा, क्वेश्चन प्रैक्टिस करने की आपको हैबिट हो जाएगी, क्वेश्चन एलिमिनेट करना सीख जाएंगे। ऑप्शन का एलिमिनेशन मैं सिखाऊंगा आपको, जब हम प्रैक्टिस करना शुरू करेंगे ना प्री के लिए, उसमें ऑप्शन को एलिमिनेट कैसे किया जाता है वो मैं आपको सिखाऊंगा। कोई क्वेश्चन नहीं भी आएगा तो भी उसको एलिमिनेट करके कैसे आंसर निकाल सकते हैं ये मैं सिखाऊंगा। ये ट्रिक होता है, ये कोई वो नहीं है कि नहीं तुक्का लगाने, तुक्का नहीं है ये, ये ट्रिक होता है और ऐसा करना पड़ेगा आपको। यूपीएससी का अगर एग्ज़ाम होता है तो यूपीएससी के सौ सवाल में से टॉपर बच्चे को भी तीस से पैंतीस सवाल आ रहे होते हैं, बाकी वो बीस से तीस सवाल या चालीस सवाल तक उसमें से आंसर आपको गेस करने होते हैं, गेस करना होता है। दो ऑप्शन फंसेगा ए और बी, संभव ही नहीं है कि टॉपर बच्चे को भी पचास सवाल किया तो पचास के पचास आते हों, ऐसा हो ही नहीं सकता। तो वही चीज़ यहाँ पर भी हो सकता है, लेकिन लेवल थोड़ा सा कम रहेगा। इसलिए अभी से एक ही चीज़ करना है, अपनी पढ़ाई पूरी करनी है, सिलेबस कंप्लीट करना है। साथ में अगर समय मिले तो एम सी क्यू प्रैक्टिस धीरे धीरे करते जाइए P Y Q question bank से। ओके, और कुछ भी नहीं करना है। सबसे पहली चीज़ तो पैनिक ही नहीं होना है, क्योंकि कुछ भी परिवर्तन नहीं हुआ है। वन बाई फोर की जगह वन बाई थ्री होगा तो हमारा क्या जा रहा है यार। क्वेश्चन थोड़े से कम करके आएंगे, स्ट्राइक रेट थोड़ा सा बढ़ा लेंगे, फैक्ट थोड़ा सा अच्छे से रट के जाएंगे। समझ में आ रही है पूरी पूरी चीज़ें जो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो ये मुझे बताना ज़रूरी हो गया था क्योंकि बहुत सारे लोग मुझे मैसेज कर रहे थे, परेशान हो गया था मैं, इसलिए मैंने सोचा कि इस चीज़ को क्लियर कर दिया जाए। हर परिवर्तन दुखद ही नहीं होता है, कुछ चीज़ें अच्छी भी होती हैं। One by third cut off अगर आता है तो मुझे जहाँ तक लगता है कि जो लोग मेहनत करके पढ़ते हैं उनको काफ़ी ज़्यादा सहूलियत मिलेगा, सुविधा मिलेगा, क्योंकि जो डी और ई ऑप्शन था, पांच ऑप्शन पढ़ा हुआ सवाल भी आप गलत करके आ जाते हैं, वो चीज़ समाप्त होगा। थोड़ा सा वैज्ञानिक तरीके के ऑप्शन डालना चाहिए, परिवर्तन के नाम पर कुछ भी नहीं होना चाहिए। तो डी और ई जो था ना, ये परिवर्तन के नाम पर बकवास चीज़ें थी। चार ऑप्शन सबसे बेस्ट रहेगा आपके लिए। ओके, खुद पर भरोसा रखिए, अपनी तैयारी पर, तैयारी को अच्छा करने की कोशिश कीजिए, आपके हाथ में केवल वही है। Okay, all the best. Next video हम जल्दी ही मिलते हैं, उसमें न्यूज़ डिस्कशन करेंगे हम लोग। Okay, thank you so much.